इस बंगले की कीमत 200 करोर रुपए से ज़्यादा है बॉली बूट के हीरो जीतेंद्र जी का घर इनका घर का नाम है गाईज अब देख सकते हैं कृष्णा नाम है So hey guys good morning, welcome to my new blog गाईज आज जिस एक्टर का हम घर दिखाने वाले हैं जैसा कि आप टाइटल और थामनेल में आपको देखके मालूँ पड़े गया होगा किस एक्टर का घर दिखाने वाले हैं तो जी हाँ बॉली बूट के हीरो जीतेंद्र जी का घर जैसा कि आप देख पा रहे हैं आतिक हैं कि इस टाइम पर हैं जूंह से आपको दिखाने-वाले हैं वह तो आपको मैंने बता दिया का जितेंद्र जी का तो गाईच चल तक Cup of become ट cringe Jewish पिया है है उनका इस शितेंद्र जी के खर पर जी हाँ बॉलीबोट फिरो जीतंदर जी के घर पर और उनका घर में आपको देख सकते हैं यह रहा गेट सामने जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह रहा बॉलीबोट के फिरो जीतंदर जी का घर इनका घर का नाम है जब देख सकते हैं कृष्णा नाम है जिहां कृष्णा नाम है यह रहा एड्रेस और यह रहा जीतेंद्र जी का घर पॉलिपोर्ट के हीरो जीतेंद्र जी का घर जीतेंद्र जी का घर जो है बहुत ही सांदार है बहुत ही सांदार बंगला है और गाइज मैं आपको बता दूँ कि इनके पिता जी का नाम है अमर नात कपूर और माता जी का नाम है कृष्णा कपूर मैं आपको बता दूँ कि जीतेंद्र जी की साधी 31 अक्टूबर 1994 को हुआ इनकी पतनी सोभा कपूर है और गाईज आपको बता दूँ कि इनके दो बच्चे हैं तुसा कपूर और एक्टा कपूर हैं और गाईज मैं आपको बता दूँ कि यहां से करीब केवल पांच लिट का रास्ता है जहां पर उनकी बेटी एक्टा कपूर और बेटा कुसार कपूर उस बिल्डिंग में रहते हैं जिसका नाम है कृष्णा 1 और कृष्णा 2 और गाइज मैं उपको बता दूं कि जीतेंद जी के माता का नाम है कृष्णा तो इनके नाम से रखा गया है कृष्णा जो उसमें एकटा कपूर रहती है और कृष्णा 2 में तुसार कपूर रहते हैं उस बिल्डिंग में रहते हैं और गाइज जो अलिसान बंगला देख रहे हैं इसका नाम भी है कृष्णा जीतेंदर जी के भाई का नाम है प्रसंद कपूर गाइज आपको बता दूं जीतेंदर जी का जो बच्पन का नाम है वो रवी कपूर था लेकिन वो फिल्म में आने के लिए उन्होंने अपना नाम रविष से बदल कर जीतेंद्र कपूर रख लिया था गैज आपको बता दें कि जीतेंद्र जी अभिनेता के रूप में फिल्मी केरियर बहुत ही लंबा साल 1960 से लेकर 1990 तक लगभग 30 वर्सों का रहा इनका सफर गैज मैं आपको बता दूँ कि जीतेंद्र जी ने अब तक अपने केरियर में लगभग 200 फिल्मे की है इस दोरान इंडरिस्टी की लगभग हर बड़ी एक्टर के साथ जीतेंद्र जी की जोड़ी बनी रही उन्होंने भारती सिनेमा का इकलोता ऐसा एक्टर माना जाता है जिन्होंने 80 के रिमेक फिल्मों में काम मिला गैज आपको बता दूँ कि जीतेंद्र जी किसी पहचान के महताज नहीं है भारत के प्रसिद अभिनेताओं में उनका नाम सुमार है जीतेंद्र जी का मुंबई जुहू में इस्थित बंगला कृष्णा फिल्मों के दिवाने और फैंस के लिए एक बड़ा लेंड मार्क है यह बंगला आकार डिजाइन और लजगरी की मिसाल है इस बंगले की कीमत 200 करोर रुपे से जादा है और यह मुंबई के प्राइम जुन जुहू में इस्थित है यह बंगला मुंबई के सोर सराबे से दूर सान्थ इलाके में इस्तित है इस बंगले में एक बड़ा गेश्ट एरिया है जिसमें सांदार सोफे हैं और अंदरूनी सजावट कमालकी है और गाईज मैं आपको बता दूँ इस घर में एक बड़ा गणेश मंदिर भी है और उनके पूरे परिवार भगवान गणेश का भक्त हैं हर साल इस बंगले में भव तरीके से गणेश चतुर्थी मनाई जाती है इस बंगले का नाम सिर्फ क्रिष्णा ही नहीं बल्कि एक अन्य नाम प्रेम से मिलन भी है गाईज जीतेंद जी की नेटवर्ट की बात करे तो 200 मिलियन डॉलर है यानि 1500 करोड रुपए की संपत्ती है इनकी yearly income 100-200 करोड रुपए हो जाती है जीतेंद जी की car collection की बात करे तो उनके पास Mercedes binge GLS 35 ओडी भी है और इसकी कीमत है 88.18 लाख रुपए है और Mercedes binge E class जो इसकी कीमत है 82.10 लाख रुपए है और Toyota फर्चुनर भी है इसकी कीमत है 48.43 लाख रुपए है जो गाइज मैं बता दूँ जीतेंद जी की जो बेटी है एकता कपूर उनका नेटवर्थ है 13 मिलियन डॉलर यानी 116 करोड रुपए और इनकी salary भी है करीब 12 करोड रुपए से जादा और मन्थली income है 1 करोड प्लस है गाइज कुसा कपूर का भी इतना ही नेटवर्थ है और इन लोगों के पास PMW, रुणजवे, सहित कई गाड़ियों के showroom है गाइज ये जो आप बंगलों देख रहे हैं बहुत ही सांदार बंगला है और जीतेंद जी ने बहुत ही कड़ी महनत करके तब जाके मुकाम हासिल की है बहुत ही सांदार बंगला है और जैसा कि आप देख पा रहे है इस घर का नाम है कुसना तो गाईज आज का व्लोग आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूब बताना उम्मीद करूंगा आपको ये व्लोग अच्छा लगा है तो आप ऐसे व्लोग देखने के लिए प्लीज हमारे चैनल को फटा फट सस्क्राइब कर लिजिए और हम आपको ऐसे वीडियो दिख खाती रहेंगे तो गाईज आप से मिलते नेच व्लोग में तब तब के लिए होके हैं बाई